हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं Om Dwivedi, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे। और आज मैं आपके साथ चर्चा करने वाला हूं कि जो बचा हुआ समय है, क्योंकि अप्रैल आ चुका है और बचा हुआ समय है जो, क्या वो UPSC 2025 के लिए पर्याप्त है? तो इस थीम को लेकर के जब मैं आपसे बात करता हूं तो आपको यहां पर सबसे पहली चीज़ जिस पर गौर करना है वो क्या है? सबसे पहली चीज़ है आपकी, आपको ये गौर करना है कि इस तैयारी में समय कितना लगता है, ठीक है, और क्या-क्या करना है। तो कितना लगता है ये मैं थोड़ा सा बाद में बताऊंगा आपको, क्या-क्या करना है पहले डिसाइड डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको एक फाउंडेशन करना है, फाउंडेशन, ठीक है। फाउंडेशन, फाउंडेशन का मतलब हुआ आपको एक प्री प्लस मेंस के लेवल पर, प्री और मेंस के लेवल पर एक इस लेवल की पढ़ाई, अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर लेना है, जिससे कि आप जो एग्जाम में क्वेश्चंस प्री में हो या मेंस में हो उनको टैकल कर पाएँ, ठीक है। इसके अलावा जो फाउंडेशन जब आप पूरी पढ़ाई इसकी कर चुके होंगे, इसके अलावा दूसरी चीज़ जो आपको करनी है वो है ऑप्शनल तैयार करना है, ठीक है। ऑप्शनल तैयार करना है। ऑप्शनल अलग-अलग जो भी जिसका है वो उसको उस तैयार करना होगा। इसमें कम से कम समय लग जाता है, आप मान के चलिए कि पाँच से छः महीने, पाँच महीने तो मिनिमम लगेंगे ही लगेंगे, लेकिन आप मोटा-मोटा छः महीने इसको मान के चल लीजिए, ठीक है। पाँच महीने इसमें लगते ही लगते हैं किसी भी ऑप्शनल में, लेकिन कई बार छः महीने भी लग जाते हैं, ठीक। दूसरी सी सेट है जो, अब वो भी एक बड़ा चैलेंज बन चुका है, ठीक है। सी सेट है जो वो एक बड़ा चैलेंज है, तो ये भी साथ में आपको तैयार करना है, ठीक है। तो ये भी मेरे ख्याल से आपको शुरू से ही करना पड़ता है, क्योंकि अब वो समय नहीं है कि सी सेट लास्ट के एक महीने में देख लिया जाता था, अब टफनेस इसकी बढ़ गई है, तो ये भी आपको अभी से करना पड़ता है, ठीक है। तो ऑप्शनल हो गया, सी सेट हो गया और ये हो गया। इसके अलावा दो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हैं वो है आपकी एक आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी होती है और एक एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करनी होती है। इतनी चीज़ें हैं जो आपको करनी होती हैं। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि यहाँ पर आंसर राइटिंग और एमसीक्यूज़ हैं जो, ये कब करें, ठीक है। ये एक तो इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। तो सुनिए इसके बारे में, जब आप फाउंडेशन शुरू करेंगे और इसका जब पहला टॉपिक कंप्लीट होगा, पहला टॉपिक फर्स्ट, उसी दिन से आपकी प्रैक्टिस शुरू होगी इन दोनों की। सब लिंक है आपस में, समझिए इस चीज़ को, सब लिंक है, है ना, सब जुड़ा हुआ है। अगर इसमें आप जरा सा भी आपने ठीक से प्लान नहीं किया तो बिगड़ सकती हैं चीज़ें, क्योंकि अब आपके पास समय कितना बचा है, समय बचा है मान के चलिए पढ़ने का अगर मैं इफेक्टिव समय बताऊं आपको तो दस महीने से ज़्यादा आपके पास है नहीं।
ठीक है, दस महीने में ही आपको ये सारी चीज़ें करनी है, जिसमें से मैंने आपको बताया कि पाँच से छः महीने तो ऑप्शनल लेगा, तो चार महीने में क्या जीएस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, बताता हूँ मैं कैसे होगा। ठीक है, तो ये तो साथ साथ चलने वाली चीज़ें हैं। ऑप्शनल है जो ये पाँच से छः महीने लेगा, चीज़ें ओवरलैप करेंगी तो साथ में इसको भी कुछ महीने ऐसे होंगे जो साथ में करने होंगे, और सी सेट भी साथ में करना होगा। मतलब आप समझ रहे हैं कि डिसिप्लिन जो है वो आपको किस लेवल का मेंटेन करना है, सुबह से लेकर के रात तक का पूरा दिनचर्या, मतलब आपकी स्ट्रेटजी है जो, वो स्ट्रेटजी कंप्लीट होनी चाहिए। कैसी वाली कि भाई एक बड़ी स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपके दिमाग में कि मुझे ये एग्ज़ाम 2025 का निकालना है तो कब तक मैं क्या-क्या कर लूँगा। ठीक है, 2025 वाला अगर निकालना है तो मैं कब से क्या-क्या कर, कर सकता हूँ या सकती हूँ। दूसरा, आपके दिमाग में डेली की स्ट्रेटजी भी होनी चाहिए कि डेली बेसिस पर मुझे कितना पढ़ना है। ठीक है, कितना पढ़ना है, कितने घंटे पढ़ने होंगे नंबर्स में भी, और कितना उसका आउटपुट होना चाहिए। ठीक है, आवर्स में, क्योंकि कई बार बच्चे सिर्फ आवर्स कैलकुलेट करके अपने आप को ही भ्रमित कर देते हैं। ठीक है, आउटपुट, इसका आउटपुट कितना होगा और कितने घंटे हमें इसको पढ़ना है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में पहले से होनी चाहिए, एक ऐसी रणनीति आपके पास यहाँ पर होनी चाहिए। अब रहती है बात कि कि, कितना समय हमारे पास बचा है, तो वो मैंने आपको बताया कि आपके पास देखिए वैसे ये एग्ज़ाम है जो ये मई में होगा, ठीक है, मई मई 2025 में। तो आइडियली हम मानते हैं कि जनवरी तक या मिड फरवरी ले लीजिए आप, ठीक है, मिड फरवरी तक आप कम से कम मिड फरवरी तक ये जो फाउंडेशन वाला पार्ट है, ठीक है, फाउंडेशन, वो आप कंप्लीट करेंगे। क्यों कंप्लीट करेंगे फाउंडेशन वाला पार्ट? वो इसलिए कंप्लीट करेंगे क्योंकि इसके बाद तो फिर आपको प्री पर फोकस करना है, प्री प्री पर फोकस करना है, और प्री पर फोकस करने के लिए आपका ये सब कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर एमसीक्यूज की प्रैक्टिस बढ़ जाएगी, प्लस रिवीजन है जो वो उसके लिए समय आपको अलग से देना होगा, रिवीजन और एमसीक्यूज का समय है जो वो बढ़ जाएगा। ठीक है, तो प्री की तैयारी यहाँ पर बढ़ चुकी है। मेंस की तैयारी के लिए आपने शुरुआत से ही अगर आंसर राइटिंग नहीं की, ठीक है, शुरू से ही अगर आपने आंसर राइटिंग नहीं की, आंसर राइटिंग एक अलग ही आंसर राइटिंग, आंसर राइटिंग अपने आप में क्या है, एक आर्ट है। देखिए, ठीक है, ये आर्ट है जो सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से ही आती है, प्रैक्टिस से ही आती है। एक अच्छा आंसर ऐसा होता है जिसमें आपने प्रॉपर उसको, उसका स्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए, उसमें इंट्रो भी होना चाहिए, उसमें बॉडी भी होनी चाहिए, उसमें एक कंक्लूजन भी होना चाहिए, मतलब निष्कर्ष भी होना चाहिए, ठीक है, और इंट्रोडक्शन भी होना चाहिए, उसकी मेन बॉडी भी होगी और आपका निष्कर्ष भी होना चाहिए, कंक्लूजन। ठीक है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। इस बॉडी में आप देखेंगे कि भाई इसमें कुछ फ्लो, मतलब आपको यहाँ पर फ्लो चार्ट भी डालने होंगे, यहाँ पर आपको डायग्राम से भी या मैप वगैरह को भी इंक्लूड कर सकते हैं, यहाँ पर आपके जो है वो चीज़ें पैराग्राफ में भी मिलनी चाहिए, यहाँ पर आपकी हेड पॉइंट्स में भी चीज़ें मिलनी चाहिए, मतलब points, paragraph, map, flow chart, heading, sub heading, ठीक है, ये सारी चीज़ें अगर हैं तभी वो अच्छा फॉर्मेट बनेगा, ठीक है। और एक और चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा कि जब आंसर राइटिंग करेंगे तो आंसर राइटिंग में कोई भी जो पैराग्राफ आप लिखेंगे वो चार लाइन से बड़ा नहीं होना चाहिए, और जो भी आप पॉइंट्स में चीज़ें लिखेंगे वो डेढ़ से दो लाइन से बड़ी नहीं होनी चाहिए, वरना ये अपने आप में ही पैराग्राफ बन जाएगा, है ना। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा एम क्या है, एम ये है कि जब एग्जामिनर के हाथ में हमारी कॉपी आए तो बिल्कुल आसान तरीके से लिखा हुआ जो प्रश्न है उसके जो आंसर हैं वो पॉइंट्स फॉर्म में उसको दिखते चले जाएं, हेडिंग की फॉर्म में उसे पता चल जाए कि हाँ इसकी प्रॉपर कवरेज इस क्वेश्चन का किया गया है। अब आप समझ रहे हैं ना कि इस लेवल की आपको तैयारी करनी है, और इस लेवल की अगर आपको तैयारी करनी है तो आपको क्या करना होगा, प्रैक्टिस। और कब से प्रैक्टिस करनी होगी, ये प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी उस दिन से जिस दिन आपका पहला टॉपिक खत्म होगा किसी भी सब्जेक्ट का, ठीक है। अगर आपने देर किया, बहुत बच्चे क्या करते हैं कि रुक जाते हैं और तब तक रुक जाते हैं जब तक उनका सब्जेक्ट नहीं कंप्लीट होता, कि सारे सब्जेक्ट जब कंप्लीट होंगे तब हम ये करेंगे। और यकीन मानिए ऐसे केस में पहले अटेम्प्ट में निकाल पाना लगभग लगभग असंभव सा होता है, क्योंकि ये जो चीज़ है आप रुके हैं लेकिन दूसरा आपका कॉम्पिटिटर थोड़ी ना रुका है, वो तो कर रहा है। तो अगर आप सही में कंपटीशन देना चाहते हैं तो उस केस में आपको शुरुआत से करना होगा। StudyIQ कैसे हेल्प करेगा इसमें आपकी? StudyIQ अपना जो p2i batch है वो 15 तारीख से स्टार्ट करने वाला है। 15 तारीख से इस बैच को फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। इस समय इसका सही मौका इसलिए है क्योंकि ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल चल रही है, और इस सेल की अगर आप बात करेंगे तो इस सेल में ये जो प्राइस है वो मात्र 23,500 रखा गया है। इस पूरे p2i मतलब प्री से लेकर के इंटरव्यू तक की तैयारी है ये। और इसमें आपको ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करना है और ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करके आप इस प्राइस रेंज में ये एडमिशन आप पा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दूसरी चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखिए कि अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये अगर आप देते हैं तो आपको एक और चीज़ साथ में मिलेगी, p2i batch तो मिलेगा ही मिलेगा, और साथ में आपको क्या मिलेंगी, ये अट्ठारह किताबों का एक सेट है StudyIQ का, वो भी आपको साथ में मिलेगा, ठीक है। इसके लिए भी आपको ओम लाइव कोड का ही इस्तेमाल करना है और तभी ये प्राइस आपको मिल पाएगा। इसमें p2i प्लस ये अठारह किताबों का सेट आपको साथ में दिया जाएगा। और ये देखिए, वही जो मैं आपको अभी बता रहा था कि किस तरीके से तैयारी करनी होगी, तो उसमें फाउंडेशन चरण है जो वो आपका पूरा रखा गया है कि भाई इसमें लाइव लाइव क्लासेस के दौरान टीचर आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे, सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पर कवर किए जाएंगे। प्लस फिर जब आपका फैब फैब आ जाएगा, मान लीजिए कि मिड फैब से आपने सारा कंप्लीट कर लिया, तो फिर उसके बाद मिड फैब से जो मेन चीज़ होती है वो क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया आपको कि फिर आपको टेंशन होने लगेगी अपने प्री की, तो रिवीजन और एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस।
ठीक है, ये होगी दूसरी चीज़। और फिर उसके बाद जब आप प्री पास करते हैं, ठीक है, तो उस केस में आपको यहाँ बुला करके मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम की तरह तहत यहीं पे पढ़ाई करवाई जाएगी। मेंटोरशिप की एक अलग फैसिलिटी आपको, वो तो मेंटोरशिप की फैसिलिटी तो आपको डे वन से ही मिल जाएगी, लेकिन यहाँ जब आप आ जाएंगे तो सेपरेटली आपको अलग से भी ये फैसिलिटी यहाँ पर दी जाएगी, ठीक है। जब आप प्री निकालेंगे तो यहाँ आइए और फिर यहाँ रह के ही आपको तैयारी करनी है मेन्स की, ठीक है। और जो बच्चे नहीं भी निकाल पाएंगे तो ऐसा नहीं कि उनके लिए नहीं कराया जाएगा, मेंस की तैयारी तो सबके लिए है, लेकिन जो पास होंगे उनको यहाँ बुला करके कराया जाएगा। और फिर जब आप मेंस पास होंगे तो फिर इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम के तहत आपका इंटरव्यू में जो मॉक टेस्ट, डैफ है, इंटरव्यू से रिलेटेड कोई भी परेशानी हो जो, वो यहाँ पर आपकी समाधान उसका आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो p2i का नाम मतलब ही आप समझ पा रहे होंगे, प्री से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी इसमें कराई जाएगी। मेंटोरशिप की भी फैसिलिटी है इसमें, आंसर राइटिंग चेक करने के लिए अलग टीम है। अगर आप जब भी आप आंसर लिखें किसी भी सब्जेक्ट, मतलब हमारे द्वारा तो आपको डेली बेसिस पर आंसर मिलेंगे, क्वेश्चंस मिलेंगे ही मिलेंगे लिखने के लिए, लेकिन अगर आप अपने हिसाब से भी कुछ लिखना चाहें तो वो भी आप उनको भेज सकते हैं और वो सारी चीज़ें आपको टैकल की जाएंगी। ये सारी चीज़ें मैं आपको किस में बताऊंगा, जब 15 तारीख को आप बैच में जुड़ेंगे तो उसके बाद सबसे पहले मैं यही चीज़ें आपकी परेशानियां सॉल्व करूँगा। ओरिएंटेशन के दौरान मैं 15, 16, 17, 18, 19 ये इन दिनों में आपके साथ जुड़ करके हर एक चीज़ में आपको आपका जो कन्फ्यूजन है, इस बैच में किस तरह से चीज़ें चलती हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर पहले ही हम ख़त्म कर लेंगे, ताकि जब 22 तारीख से आप सब्जेक्ट शुरू करें आपका, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर प्राचीन और मध्यकालीन भारत है जो वहाँ से शुरुआत हो रही है। और जब यहाँ से ये बैच की शुरुआत होगी तब आपकी स्थिति क्या होनी चाहिए कि सारा कन्फ्यूजन आपके दिमाग से निकल जाना चाहिए और चीज़ें सुचारू ढंग से आपको डे वन से प्रिपेयर रहना है, ठीक है। तो हर एक चीज़ यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इस तरीके से इस डिसिप्लिन्ड वे में यहाँ पर तैयारी करवाई जाती है, ठीक है। और इसके अलावा ये वो टीचर्स हैं जो आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। इनमें से अगर किसी का भी एक किसी एक का भी आपने लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज़ यूट्यूब पे सबके लेक्चर मौजूद हैं, वहाँ पर जाकर के देख सकते हैं। ये हैंड रिटन नोट्स हैं, ये भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। आ, आप अपने नोट्स तो खुद बनाएंगे ही बनाएंगे, कुछ यहाँ पर दी हुई चीज़ों से भी ऐड ऑन भी कर सकते हैं, या ऐसे कोई स्टूडेंट्स हैं जो वर्किंग है या कॉलेज गोइंग है तो वो भी इन हैंड रिटन नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि टाइम की शॉर्टेज ऐसे स्टूडेंट्स के साथ रहती है, ठीक है। इसके अलावा करंट अफेयर्स के लिए टेंशन नहीं लेनी है, पेड में इसकी भी व्यवस्था की गई है। करंट अफेयर्स प्रोग्राम है जो वो डेली बेसिस पर एक वीडियो आपको करवाया जाता है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हैं जो वो मुझे आपके साथ आज डिस्कस करनी थी। तो पेड बैच में आपको ए टू जेड सारी तैयारी यहाँ पर कराई जाती है। और अगर अभी भी आपके दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ मुझे आप टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए इस क्यूआर कोड से स्कैन करके, या फिर Om Dwivedi study I Q search करेंगे तो भी आपको टेलीग्राम पर मैं मिल जाऊंगा, या फिर at the rate Om Dwivedi zero zero seven इस पर आप मुझे मैसेज पर्सनली भी कर सकते हैं अपनी सारी परेशानी को लेकर के। जल्दी मिलेंगे किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.